Hi everyone, welcome back to the my channel. My name is Anil. Angular 10 release हो गई है और इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं angular 10 के अंदर क्या क्या फीचर्स आए हैं, राइट। सो, इस वीडियो में बेसिकली आपको बता देता हूँ कि क्या क्या अपडेट्स हैं या क्या क्या फीचर्स हैं, उनके बारे में बताऊंगा। ये ट्यूटोरियल वीडियो नहीं है, राइट। जो आने वाले फीचर्स इसके अंदर अभी रिलीज़ हुए हैं, आने वाली वीडियोस के अंदर उनका मैं एक एक करके ट्यूटोरियल बना दूंगा। संडे या मंडे तक आपको सारे के सारे वीडियोस वो भी मिल जाएंगे। बट इसके अंदर आपको बताऊँ कि क्या क्या चीज़ें नई आई हैं, कोई पूछे तो आप उनको बता सकते हो, और अपनी नॉलेज के लिए भी टेंथ वर्जन आया है तो इसमें क्या क्या चीज़ें नहीं है, राइट। सो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि थोड़ी सी इस बार अजीब चीज़ हुई है। यूजली एंगुलर हर छः महीने बाद में या फिर सात महीने बाद में रिलीज़ करता था हर एक अपना नया वर्जन, बट इस बार उन्होंने चार मंथ बाद ही कर दिया। angular 10 की जो रिलीज़ हुई है वो twenty fifth June two twenty twenty को हुई है, और जो angular 9 थी वो सेवन्थ फेब ट्वेंटी ट्वेंटी को हुई है, राइट। तो चार महीने के अंदर रिलीज़ आ गई है, बट पहले छः महीने के अंदर आती थी। आ, इसका रीज़न आई थिंक ये रहा है क्योंकि angular 9 इतनी पॉपुलर हुई नहीं जितनी कि 8 पॉपुलर हुई थी या फिर 6 पॉपुलर हुई थी, तो उनको लगा कि शायद angular 6 फटाफट से निकाल देते हैं, angular 9 है वो फटाफट से निकाल देते हैं, टेंथ वर्जन मेजर रिलीज रख लिया angular 10 आ गया एकदम से, राइट। सो ओड नंबर हम इतने प्रेफर नहीं करते जितने हम इवन नंबर करते हैं। सो टेंथ तो वैसे ही थोड़ा सा सही सा नाम लगता है, तो इसलिए शायद इन्होंने जल्दी इसको रिलीज़ कर दिया। अपडेट कहाँ कहाँ है, देखो फ्रेमवर्क के अंदर भी अपडेट आए हैं, मटेरियल यूआई आया टेन उसके अंदर भी, और सीएलआई के अंदर भी अपडेट्स आए हैं, राइट। सारे के सारे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं मटेरियल यूआई का ही आपको बता देता हूँ। मटेरियल यूआई के अंदर उन्होंने एक मेजर चेंज निकाला है, वो है डेट पिकर, ठीक है। डेट पिकर के साथ में डेट रेंज पिकर भी कह सकते हो आप इसको, क्योंकि डेट स्टार्ट डेट और एंड डेट करने के लिए एक पूरी रेंज होती है ना, उसके लिए उन्होंने एक पिकर निकाला है, ठीक है। थोड़ा सा इसके अंदर देखोगे तो इस बार चेंज है, ये थोड़ा स्लाइड से ऊपर होके जाता है, जो प्लेस होल्डर है उसका वो ऊपर लेबल बन जाता है और इसका कलर भी चेंज हो जाता है, राइट। सो ये एक मेजर नया फीचर है मटेरियल यूआई के अंदर, सिंपली एक यही एक मेजर फीचर आया है। देन एक इन्होंने स्ट्रिक्ट मोड निकाला है। जावास्क्रिप्ट जब यूज़ करते हो, अगर आप स्ट्रिक्ट मोड अलाउ कर देते हो कर देते हो और उसके बाद में अगर आप वेरिएबल बिना डिक्लेयर करें उनको यूज़ करने की कोशिश करते हो तो एरर देता है ना। सो उसी तरीके से इन्होंने भी अभी ऑप्शनल एक स्ट्रिक्ट मोड लगा दिया। स्ट्रिक्ट मोड लगा के हम यूज़ करेंगे तो प्रॉपर्टीज़ वगैरह, फिर आगे फंक्शंस वगैरह, कुछ फंक्शंस ऑब्वियसली डिफाइन करने पड़ते हैं, कुछ वेरिएबल्स वगैरह जो हमने अभी तक डिफाइन नहीं करे उनको यूज़ करने की कोशिश करेंगे, फिर उनको वैल्यू देने की कोशिश करेंगे तो एरर्स मिलने वाले हैं, राइट। सो एक ये सही चीज़ है। इससे दो तीन चीज़ें सही होने वाली हैं। एक तो ये कि हम कैच, जो बग्स होंगे हमारे वो इजीली कैच हो जाएंगे, कोड थोड़ा मेंटेनेबल होगा, आदत पड़ जाएगी हमें हर एक चीज़ को डिक्लेयर करने की। Then A O T, ahead of time, ये मैंने दो तीन प्रोजेक्ट बनाए थे। एक प्रोजेक्ट में मुझे एंगुलर के दो तीन प्रोजेक्ट बनाए थे, एक प्रोजेक्ट में इसमें मुझे बहुत प्रॉब्लम करी थी। क्या कर रहा था कि कुछ जब मैं उसको रन करता था तो कुछ चीज़ें पहले ही ऑटोमेटिकली रन हो जाती रन हो जाती थी और एंगुलर तरीके से चल नहीं पा रहा था। तो उसके N G serve minus minus A O T करके चला था तब चलता था। तो ये वाली प्रॉब्लम भी रिजॉल्व हो जाएगी इससे, जो स्ट्रिक्ट मोड है, ये इनका कहना है, राइट। तो शायद ये भी मैं हम करके देखूँगा, इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा आपको आपके लिए, राइट। देन लाइब्रेरी के अंदर अपडेट हुए हैं। देखो टाइप स्क्रिप्ट जो 3.9 आई है, सो उसके अंदर भी उन्होंने सपोर्ट दे दिया है। उसके बाद में दो चीज़ें और हैं, जो टाइप स्क्रिप्ट की लाइब्रेरी अपडेट है तो वो है एक्चुअली इनकी टू पॉइंट, उसका जो वर्जन 2.0 आ गया अभी, राइट। और ई एस जो लिंटर होता है उसके लिए उन्होंने लाइब्रेरी को अपडेट कर दिया और 6.0 उसका वर्जन अभी आया है 10 के अंदर, राइट। और एक नई फाइल ऐड करिए, जब आप यूज़ करोगे तो आपको पहले से एक फाइल दिखती होगी T S config dot J S N, but आपको एक मिलेगी T S config dot base dot J S N. वैसे तो इसका कोई डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ने नहीं वाला एज uh, इनकी ऑफिशियल ब्लॉग है उनके हिसाब से, बट ये जो टी एस कॉन्फिग है उसके अंदर थोड़ा सा एडिशनल है। एडिशनल कैसे कि जो हमारा आई डी ई होगा ना, जिसके अंदर भी हम काम करते हैं, वो चाहे वो नोटपैड प्लस प्लस हो या फिर एटम हो या फिर आप विजुअल स्टूडियो यूज़ कर रहे हो, तो उसको सपोर्ट अच्छा देगा ये, शायद इंटेलिजेंस वगैरह अच्छी होती हो इसकी वजह से, राइट। देन उसके बाद में एंगुलर ने अब कम्प्लीटली मना कर दिया है ब्राउज़र आई ई और इंटरनेट एक्सप्लोरर जिसको कहते हैं आई ई को, 10 और 9 दोनों वर्जन के लिए उनको सपोर्ट नहीं करने वाले हैं, राइट। ये इन्होंने रिलीज़ दिया कि हम इन सारे के सारे जो ब्राउज़र्स हैं इनको हम सपोर्ट करेंगे, अगर इनके अलावा कोई और ब्राउज़र है तो भैया हमें नहीं पता चलेगा नहीं चलेगा, एंगुलर वाले कोई गारंटी नहीं लेते हैं, राइट। देन ये मैं आपको बता चुका हूँ कि आई ई नाइन और टेन ये दोनों ही निकाल दिए हैं। उसके बाद में इन्होंने क्या करा है कि ई एस एम फाइव होता है जो एक्मा स्क्रिप्ट फाइव के लिए यूज़ होता है, उन्होंने वो रिमूव कर दिया है। और इनका कहना है कि अब एक सौ बीस एम बी तक आप स्पेस बचा पाओगे जब आप एन पी एम इंस्टॉल करोगे तो, क्योंकि one twenty M B E S M five था वो स्पेस लेता था, राइट। ये लाइब्रेरी थी। देन उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि हाँ जी मैं आपको बता चुका हूँ। और ये कह रहे हैं कि angular 9 के अंदर अराउंड उन्होंने 700 बग्स हैं वो फिक्स करे हैं। शायद ये भी बड़ा रीज़न रहा होगा कि इतने सारे बग्स हैं तो इसलिए इन्होंने angular 9 को 10 में बहुत जल्दी रिप्लेस कर दिया हो, राइट। और राइट, सो लास्ट के अंदर अभी हमारे पास अगर एंगुलर सी एल आई और एंगुलर का 9 वर्जन है तो उसको अपडेट कैसे कर सकते हैं, तो आपको ये वाली कमांड चलानी है और आपका ये आपको ये वाली कमांड्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो आपको ये वाली कमांड चलानी है और आपका सिस्टम है वो अपडेट हो जाएगा। एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अगर आपके सिस्टम में एंड्रॉयड सॉरी नोड 13 है तो शायद आपको यूज़ करने में कुछ प्रॉब्लम होगी, ध्यान रखिएगा। या तो आप नोड 12 यूज़ करो या फिर नोड 14 यूज़ करो। मैंने पर्सनल एक्सपीरियंस किया है, मेरे सिस्टम के अंदर नोड 13 था और मुझे बहुत प्रॉब्लम आ रही थी यूज़ करने में, ठीक है। या तो आप एक स्टेप अपग्रेड कर लीजिएगा या फिर एक स्टेप डाउनग्रेड कर लीजिएगा अगर आपको प्रॉब्लम आए। अगर सिस्टम सही चल रहा है 13 के साथ में तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि मेरा नोड का वर्जन 13 है और ये सही काम कर रहा है, right. So thanks for watching this video. कुछ कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और जो भी क्वेरी हो आपकी प्लीज़ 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 कमेंट करिएगा। Bye bye, take care.